आज इस Video में मैं एयरटेल का Zero Balance Bank Account के बारे में बात करने वाला हूं। क्या Airtel zero balance bank account Paytm zero balance bank account का रिप्लेसमेंट हो सकता है या उससे कोई better zero balance bank account market में अवेलेबल है? सारी चीज़ के बारे में हम लोग जानने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और आप देख रहे हैं Dekh Review यूट्यूब चैनल। तो चलो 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 चालू करते हैं। यहाँ पर हम लोग Airtel Payment Bank के बारे में बात करने वाले हैं जो कि zero balance saving account offer करता है। तो इसका क्या क्या बेनिफिट है और क्या चार्जेस लगने वाला है, इस सब के बारे में हम लोग जानते हैं। उससे पहले हम लोग जान लेते हैं पेमेंट बैंक क्या होता है, कितना पेमेंट बैंक मार्केट में अवेलेबल है। पहला आप लोग Airtel Payment Bank हो गया, इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक हो गया, फिनो पेमेंट बैंक हो गया, पेटीएम पेमेंट बैंक हो गया, जियो पेमेंट बैंक हो गया और एनएसडीएल पेमेंट बैंक हो गया। तो टोटल मार्केट में अभी सिक्स पेमेंट बैंक अवेलेबल है, जिसमें से पेटीएम पेमेंट बैंक में थोड़ा डाउट है, क्या होगा, बंद होगा या चलता रहेगा, इस पे अभी डाउट है। तो ये आप लोगों को सिक्स पेमेंट बैंक अभी फिलहाल मार्केट में अवेलेबल है। पेमेंट बैंक का कुछ लिमिटेशन है, यदि आप लोग पेमेंट बैंक ओपन करते हैं तो इसमें आप लोग दो लाख से ज़्यादा का डिपॉजिट नहीं रख सकते हैं, एफडी या रिकरिंग डिपॉजिट नहीं खुलवा सकते हैं, लोन या क्रेडिट कार्ड नहीं ले सकते हैं, या आप लोग टाइम डिपॉजिट या एनआरआई डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं। लेकिन आप लोग कुछ बोलेंगे कि हम लोग पेटीएम में एफडी कर पाते हैं या दो लाख से ज़्यादा का हम लोग डिपॉजिट कर पाते हैं और आप यहाँ पे बोल रहे हैं कि एफडी नहीं कर सकते, रिकरिंग डिपॉजिट नहीं कर सकते हैं, तो उस केस में मैं आप लोग बता दूं कि पेटीएम जो है वो इंडसइंड बैंक के साथ टाई अप कर लेता है, यानी कि पार्टनर बैंक के साथ टाई अप कर लेता है। उसके बाद यदि आप लोग एफडी रखते हैं तो वो पेटीएम में नहीं रहता है, वो पार्टनर बैंक के साथ आता है, जो, जो कि पेटीएम के केस में है इंडसइंड बैंक। इंडसइंड बैंक के साथ आप लोग का एफडी होता है। तो ये जो पेमेंट बैंक है वो लोग कोई पार्टनर बैंक के साथ पार्टनरशिप कर लेता है और उसके बाद आप लोग को एफडी या हायर डिपॉजिट रख लेता है। तो पेमेंट बैंक खुद दो लाख से ज़्यादा का पैसा नहीं रख सकता है। यदि वो लोग दो लाख से ज़्यादा का कोई पैसा रखना चाहता है तो वो पार्टनर बैंक के साथ रखता है, खुद के पास दो लाख से ज़्यादा पैसा नहीं रख सकता है। तो यदि आप लोग दो लाख से ज़्यादा का बैलेंस मेंटेन करना है तो आप लोग डायरेक्टली पार्टनर बैंक के साथ भी आप लोग बैंक अकाउंट खुलवा सकते हैं और वहां पे आप लोग डायरेक्टली डिपॉजिट कर सकते हैं। तो, तो Airtel Payment Bank या पेटीएम पेमेंट बैंक आदमी क्यों खुलवाता है? क्योंकि Zero Balance मेंटेन करना है। तो यहाँ पर आप लोग दो लाख से ज़्यादा का बैलेंस मेंटेन नहीं कर सकते हैं। आप लोग का मन में डाउट क्या आ रहा होगा कि एक बैंक का फंक्शन क्या होता है कि वो लोग डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है और लोन देता है। डिपॉजिट एक्सेप्ट करता है तो उसमें समझिए चार परसेंट का इंटरेस्ट दे रहा है और लोन क्या होता है कि दस परसेंट या बारह परसेंट में आगे दिया जाता है। तो इफेक्टिवली जो ये डिफरेंट है वही एक बैंक का प्रॉफिट होता है। यहाँ पे क्या हो रहा है कि एक पेमेंट बैंक ना कोई लोन ऑफर कर सकता है ना कोई क्रेडिट कार्ड ऑफर कर सकता है। तो ये पेमेंट बैंक कैसे पैसा कमाता है, ये मन में आप लोगों को डाउट आ रहा होगा, क्योंकि यदि पेमेंट बैंक कैसे पैसा कमाता है ये जान जाएंगे तो पता चल जाएगा कि पेमेंट बैंक सेफ है कि सिक्योर है कि नहीं है। इस सब के बारे में हम लोग थोड़ा क्लियरिटी हो जाएगा। तो पेमेंट बैंक के पास तीन चार मेथड है पैसा कमाने का। तो पहला मेथड तो क्या होता है कि लेट्स सपोज एक पेमेंट बैंक के पास हंड्रेड लैक्स का डिपॉजिट है, जिसमें से क्या करेगा सेवेंटी फाइव परसेंट का डिपॉजिट वो डिमांड डिपॉजिट बैलेंस मेंटेन करेगा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के साथ as a part of statutory liquidity ratio. तो इस रेशियो के लिए seventy five percent at least payment bank को डिमांड डिपॉजिट में रखना पड़ता है गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अंदर। तो 75 परसेंट तो चला गया, 25 परसेंट क्या करना पड़ता है, टाइम डिपॉजिट में रख सकता है किसी अदर शेड्यूल बैंक के साथ, ताकि उसमें इंटरेस्ट मिलता रहे। तो इस हिसाब से पेमेंट बैंक अपना डिपॉजिट को रखता है। तो पेमेंट बैंक का डिपॉजिट ज़्यादातर क्या रहता है, बिल्कुल सिक्योर रहता है। बाकी रेवेन्यू कैसे कमाएगा, एक दो परसेंट का जो इंटरेस्ट ज़्यादा मिल रहा है उससे तो रेवेन्यू बनता नहीं है। तो पेमेंट बैंक का ऑल्टरनेटिव रेवेन्यू सोर्सेस है, कहाँ से कमाता है पैसा, डाटा मोनेटाइजेशन से, यानी कि आप लोग जो भी आप लोग डेटा दिए हैं, आप लोग फ़ोन नंबर यूज़ कर रहे हैं, उसके अंदर क्रॉस सेलिंग करेगा। क्रॉस सेलिंग करेगा, जैसे पेटीएम में जाते हैं तो वहाँ पर रिचार्ज रहता है, इंश्योरेंस रहता है, या आप लोग को फास्टैग ऑफर कर दिया, या कुछ अदर टाइप का क्रेडिट फैसिलिटी ऑफर कर दिया, या किसी बैंक के साथ टाई अप करके लोन ऑफर कर दिया, क्रेडिट फैसिलिटी ऑफर कर दिया, यानी कि क्रॉस सेलिंग करता है, डाटा मोनेटाइजेशन करता है, क्रेडिट एक्सेस प्लेटफॉर्म बनाता है। तो इस टाइप से ऑल्टरनेटिव वे में पैसा कमाता है, जैसे ऑल्टरनेटिव मर्चेंट पेमेंट का मॉडल सब फॉलो करता है। तो ऑल्टरनेटिव तरीका से पैसे कमाता है, क्रॉस सेलिंग करके पैसे कमाता है। तो यहाँ पे एक दो परसेंट का एक्स्ट्रा इंटरेस्ट मिल जाता है पेमेंट बैंक को, और बाकी क्रॉस सेलिंग करके मैक्सिमम प्रॉफिट कमाता है एक पेमेंट बैंक। तो आप लोग देखते हैं इस टाइप से इसका बिजनेस मेथड है। बाकी मैं यदि इंटरेस्ट के बारे में बात करूँ तो इसका इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा कम है। यदि आप लोग एक लाख से कम का बैलेंस मेंटेन करते हैं तो सिर्फ टू परसेंट का आप लोग इंटरेस्ट मिलेगा, जो कि आप लोग यदि गवर्नमेंट बैंक भी देख लीजिएगा तो आप लोग को टू पॉइंट फाइव परसेंट या थ्री परसेंट का इंटरेस्ट ऑफर कर देता है। और यदि आप लोग एक लाख से ज़्यादा का बैलेंस मेंटेन करते हैं तब जाके आप लोग सेवन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। तो यदि आप लोग एक लाख से ज़्यादा का बैलेंस मेंटेन करना ही रहता तो Airtel Payment Bank क्यों खोलते हैं, प्रॉपर बैंक क्यों नहीं खोल लेते हैं। तो मैक्सिमम कस्टमर, लगभग नाइन्टी परसेंट कस्टमर एक लाख से कम का बैलेंस मेंटेन करेंगे और जिसके लिए सिर्फ टू परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा। तो इंटरेस्ट रेट जो है वो बहुत ज़्यादा कम है, और एफ डी और ये सब तो आप लोग डायरेक्टली रख ही नहीं सकते हैं। बाकी पेमेंट बैंक भी डी आई सी जी सी के साथ इंश्योर्ड है, यानी कि आप लोग पेमेंट बैंक के अंदर भी फाइव लाख तक का डिपॉजिट बिल्कुल सिक्योर रहेगा। हालांकि आप लोग इसमें टू लाख से ज़्यादा डिपॉजिट रख ही नहीं सकते हैं, सारा सिक्योर रहेगा और सारा इंश्योरेंस के अंदर कवर रहता है। और आप लोग इसमें वर्चुअल कार्ड मिल जाता है, जिसमें आप लोगों को twenty five rupees plus taxes annual charges देना पड़ेगा। यदि आप लोग फिजिकल कार्ड लेना चाहते हैं तो आप लोगों को ज्वाइनिंग फी लग जाता है थ्री फिफ्टी रुपीज़ का और एनुअल मेंटेनेंस चार्ज है टू हंड्रेड रुपीज़ का। तो वर्चुअल कार्ड आप लोगों को सिर्फ ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में मिल जाता है, लेकिन आप लोग फिजिकल कार्ड लेना चाहते हैं तो साढ़े तीन सौ रुपया प्लस दो सौ रुपया हर एक साल देना पड़ेगा। तो इस टाइप का आप लोग को यहाँ पे चार्जेस है और ये ट्वेंटी फाइव रुपीज़ आप लोग को हर एक साल लगने वाला है। बाकी आप लोगों को एस एम एस चार्ज भी लगता है इसके अंदर, तो लगभग फिफ्टीन रुपीज़ करके आप लोगों को पर क्वार्टर S M S charge भी काट लेता है। तो वो चार्जेस काफ़ी अच्छा है। तो एकदम मैं ये नहीं बोल सकता हूँ कि बिल्कुल कोई चार्जेस नहीं है, काफ़ी सारा आप लोग चार्जेस है जो आप लोग को पर ईयर काट लेगा। यदि आप लोग फिजिकल कार्ड नहीं भी लेते हैं तभी भी आप लोग लगभग सौ डेढ़ सौ रुपया एक साल के अंदर चार्जेस के हिसाब से चला जाने वाला है। तो ये पेमेंट बैंक मेरे हिसाब से उतना अच्छा नहीं है क्योंकि कोई भी चार्जेस नहीं रहता, बिल्कुल जीरो चार्जेस रहता तो मैं आप लोग सजेस्ट कर सकता था कि एक पेमेंट बैंक आप लोग खोल सकते हैं। हालांकि आप लोग इसमें बहुत तरह का आप लोग चार्जेस लगता है, यदि आप लोग बैलेंस मेंटेन करते हैं तो आप लोग कभी फ्यूचर में क्रेडिट कार्ड ऑफर किया जाएगा ये भी आप लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते, क्योंकि पेमेंट बैंक कोई ऑफर कर ही नहीं सकता है, ना लोन ऑफर कर सकता है ना क्रेडिट कार्ड ऑफर कर सकता है। बस यदि किसी बैंक के साथ पार्टनरशिप कर लिया तो उसके थ्रू लोन ऑफर कर सकता है, बाकी आप लोग को डायरेक्टली ऑफर नहीं कर सकते हैं। तो मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि आप लोग Airtel Payment Bank खोलने से अच्छा आप लोग AU bank का ज़ीरो बैलेंस बैंक अकाउंट खोल सकते हैं। ये हंड्रेड टाइम्स बेटर है एयरटेल का ज़ीरो बैलेंस बैंक अकाउंट से। तो यदि आप लोग AU का ज़ीरो बैलेंस बैंक अकाउंट खोलना है तो लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप लोग क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं, फीचर सब जान सकते हैं, चार्जेस के बारे में जान सकते हैं। उसके बाद आप लोग AU bank account खोल सकते हैं। यदि आप लोग AU bank account नहीं खोलना है तो सेकेंड बेस्ट बैंक अकाउंट हो जाएगा जीरो बैलेंस के लिए कोटक एट वन वन का। कोटक एट वन वन का ज़ीरो बैलेंस बैंक अकाउंट भी काफ़ी अच्छा है, इसका भी लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप लोग क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं। और यदि आप लोग बैंक अकाउंट अच्छा लगता है तो वो भी आप लोग ओपन कर सकते हैं। यदि आप लोग थोड़ा बैलेंस मेंटेन करना है, यानी कि आप लोग यदि फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ का बैलेंस मेंटेन कर सकते हैं तो बेस्ट बैंक अकाउंट हो जाएगा इंडी बैंक अकाउंट, जिसमें आप लोग बहुत सारा फीचर्स मिलता है, नंबरलेस कार्ड मिलता है और भी आप लोग सिक्योर कार्ड मिलता है। और इंडी बैंक अकाउंट में हर एक महीना आप लोग थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड बिल पेमेंट करके, इलेक्ट्रिसिटी का बिल पेमेंट करके। तो आप लोग इस वीडियो को भी आप लोग जाके देख सकते हैं, जहां पर आप लोग इंडी बैंक अकाउंट के बारे में बताया हूँ। तो इंडी बैंक अकाउंट पसंद आता है तो वो भी आप लोग ओपन कर सकते हैं। सारा बैंक अकाउंट का लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। हालांकि यदि आपको एयरटेल बैंक अकाउंट खोलना है तो उसका भी लिंक दे दिया हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, एयरटेल बैंक अकाउंट भी खोल सकते हैं। सारा फीचर्स, चार्जेस के बारे में मैं आप लोग को बता दिया हूँ। तो उम्मीद करते हैं आज का ये इंटरेस्टिंग सा वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो आप लोग लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए गुड बाय।